हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका AGRI Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करेंगे बिग एग्रीकल्चर जॉब्स, पोस्ट का नाम है R H E O, S H D O, quality controller और डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर मैनेजर। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो है अगर आप एग्रीकल्चर सेक्टर में जॉब तलाश रहे हैं। सारा कुछ डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी क्या है, उसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या है, सैलरी क्या रहने वाली है, आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है और आवेदन का शुल्क क्या रहने वाला है। तो आपको केवल इस वीडियो के साथ आखिर तक बने रहना है और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है। सबसे पहले अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में तो 188 यहाँ पर वैकेंसी है, जो कि उद्यानिकी डिपार्टमेंट में है, ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी और सहायक गुणवत्ता नियंत्रक यानी कि असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर। इसके अलावा दो पोस्ट और हैं, कुल मिला के यहाँ पर 200 प्लस वैकेंसी यहाँ पर है। इस वीडियो में हम सारी वैकेंसी को डिटेल में जानेंगे, आपको वीडियो के साथ आखिर तक बने रहना है। इंपॉर्टेंट जितने भी पॉइंट्स हैं इनको हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल, जिसको व्यापम या फिर पीईबी के नाम से भी हम जानते हैं। हाल ही में नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हुआ है। समूह वन यानी समूह एक, उपसमूह एक के अंतर्गत जिला वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी, जिसको हम एस एच डी ओ के नाम से जानते हैं। इसके अलावा प्रबंधक यानी मैनेजर, गुणवत्ता नियंत्रक की यहाँ पर बात कर रहे हैं, यानी डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर मैनेजर की बात कर रहे हैं। इसके अलावा ग्रुप सेकंड यानी समूह दो के अंतर्गत उद्यान विकास अधिकारी या उद्यान विस्तार अधिकारी, जिसको हम RHEO के नाम से जानते हैं। इसके अलावा गुणवत्ता नियंत्रक, सहायक गुणवत्ता नियंत्रक, जिसको हम असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर या फिर क्वालिटी कंट्रोलर के नाम से जानते हैं। तो टोटल चार अलग अलग यहाँ पर पद आए हुए हैं। इन चार अलग अलग पदों के लिए दो यहाँ पर एग्ज़ाम होंगे, यानी कि एक प्रश्न पत्र दो पदों के लिए यहाँ पर रहेगा। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को अगर हम यहाँ पर जानें तो आवेदन पत्र भरने की जो प्रारंभिक तिथि है वो सोलह तीन दो हज़ार बाईस यहाँ पर यहाँ से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं। आवेदन की अंतिम तिथि की बात करूँगा तो तीस तीन दो हज़ार बाईस तक जो है आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा परीक्षा के दिन और दिनांक की बात करूँगा तो 26 और 27 चार दो हज़ार बाईस यानी कि 26 और 27 अप्रैल को जो है इन पदों के लिए यहाँ पर एग्ज़ाम होने वाला है। आगे हम एग्ज़ाम के पैटर्न के बारे में भी जानेंगे। उसके पहले अगर हम यहाँ पर बात करें आवेदन शुल्क की, यानी कि जैसे इन पोस्ट के लिए, इन पदों के लिए जो आवेदन शुल्क है, एप्लीकेशन फ़ीस है, वो क्या रहेगी, तो अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र, यानी कि जहाँ पर दो प्रश्न पत्र हैं इसलिए यहाँ पर प्रति प्रश्न पत्र यानी दो प्रश्न पत्रों के लिए एक हज़ार रुपये हो गया। कोई अगर एक ही प्रश्न पत्र के लिए आवेदन करेगा तो पाँच सौ रुपये यहाँ पर आवेदन शुल्क रहेगा। इसके अलावा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासियों के लिए यहाँ पर जो आवेदन शुल्क है वो पाँच सौ रुपये रहेगा। ठीक है, एम एम पी से बाहर यानी मध्य प्रदेश से बाहर के अभ्यर्थी भी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, लेकिन उनको यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये शुल्क देना होगा। ये यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप कियोस्क के माध्यम से ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो आपको पोर्टल चार्ज साठ रुपये देना है और अगर आप रजिस्टर्ड सिटीजन यूज़र के माध्यम से फॉर्म भरेंगे तो बीस रुपये आपको यहाँ पर प्लस यहाँ पर ऐड आपका हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम एग्ज़ाम के टाइमिंग की बात करेंगे तो 26 और 27 चार 2022 को यहाँ पर दो दिन एग्ज़ाम है और दोनों दिन जो है दो शिफ्ट में एग्ज़ाम है। एक आपका मॉर्निंग शिफ्ट नौ से बारह और दूसरा आपका जो है दोपहर का शिफ्ट ढाई से साढ़े पाँच। ठीक है, ये आपका रिपोर्टिंग टाइम है। कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए आप आठ पचास से नौ बजे के बीच का ये दस मिनट का टाइम है और आपका जो एक्चुअल एग्ज़ाम टाइम है वो सुबह नौ बजे से बारह बजे के बीच केवल तीन घंटे का सिंगल एग्ज़ाम है। इसके अलावा दूसरे दिन भी आपका दोनों शिफ्ट में है नौ से बारह और ढाई से साढ़े पाँच। ये आपका छब्बीस और सत्ताईस चार दो हज़ार बाईस को आपका एग्ज़ाम यहाँ पर रहेगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा अगर यहाँ पर हम बात करेंगे तो समूह वन, ग्रुप वन, समूह एक में यहाँ पर आपका जिला वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी यानी एस एच डी ओ और आपका मैनेजर यानी कि प्रबंधक गुणवत्ता नियंत्रक के यहाँ पर एक आपका सिंगल एग्ज़ाम होगा। दोनों पदों के लिए एक ही यहाँ पर एग्ज़ाम, एक ही प्रश्न पत्र यहाँ पर रहेगा। इसके अलावा बात करें एग्ज़ाम के पैटर्न की, यानी कि जो आपका समूह वन जिसमें एस एच डी ओ और आपका डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर मैनेजर या डी एम आ रहा है, तो ये आपका एग्ज़ाम पैटर्न है। यानी कि कुल आपके टोटल यहाँ पर 200 क्वेश्चन रहेंगे जो दो, जो कि 200 नंबर के यहाँ पर रहेंगे। 200 क्वेश्चन को 100 सौ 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 क्वेश्चनों में बांटा है दो भागों में। 100 क्वेश्चन का आपका सी सेट रहेगा और 100 क्वेश्चन का आपका जो है संबंधित विषय से रहेगा, जिसकी आगे हम डिटेल जानेंगे। आगे अगर एज लिमिट की बात करेंगे तो मिनिमम यानी न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम जो है 40 वर्ष यहाँ पर आयु सीमा रखी गई है। यानी 18 से 40 साल के बीच के सभी एलिजिबल और इंटरेस्टेड कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। ये यहाँ पर एज लिमिट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे रखी है। Oliveboard लेकर आया है होली सुपर स्प्लैश ऑफर्स जो चलेंगे 17 से 20 मार्च तक, जहां आपको मिलेगा सिडबी, आरबीआई और नाबार्ड एग्जाम्स पर 35% off, SEBI, RBI plus NABARD combo courses पर 40% ऑफ और एफएसएसएआई कोर्सेज पर 50% ऑफ। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अपना अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम सिलेक्ट करें। फिर special code HOLI H O L I apply करें और ऑफर्स का लाभ उठाएं।
इसके अलावा हम और विभाग बार रिक्त पदों के विवरण के बारे में अगर हम यहाँ पर जानेंगे तो देखिए यहाँ पर सीधी भर्ती जो है एम पी डब्ल्यू एल सी यानी कि Madhya Pradesh warehousing and logistic corporation के लिए यहाँ पर जो है गुणवत्ता नियंत्रक पदों के बारे में यहाँ पर है। इसके अलावा संचालनालय उद्यानिकी प्रक्षेत्र वानिकी वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी के लिए यहाँ पर पदों का जो है विवरण दे रखा है। तो बात करें हम गुणवत्ता नियंत्रक की, अगर यहाँ पर बात करेंगे तो कुल यहाँ पर ग्यारह पद हैं और संविदा कर्मी हेतु बीस परसेंट, यानी कि कुल जैसे मान के चलिए हंड्रेड परसेंट है तो उसमें एट्टी परसेंट जो है वो थ्रू आपका डायरेक्ट भर्ती है, यानी कि एग्जाम के बेसिस पे, और ट्वेंटी परसेंट जो है वो आपका संविदा वर्ग के लिए है। संविदा का मतलब ये है कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर में जहाँ पर जॉब कर रहे हैं उन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट सीट्स का जो है रिजर्वेशन मिला है। तो अगर हम बात करेंगे प्रबंधक की, गुणवत्ता नियंत्रक की, तो कुल ग्यारह पद हैं। आप यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। अनारक्षित के तीन पद, ई डब्ल्यू एस का एक, अनुसूचित जाति के दो और अनुसूचित जनजाति के दो और अन्य पिछड़ा वर्ग के तीन, कुल मिला के ग्यारह पद यहाँ पर ये हो गए हैं और तीन पद यहाँ पर जो है आपके संविदा कर्मी के लिए है। इसके अलावा बात करें हम वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी की यहाँ पर बात करेंगे तो छः पद यहाँ पर आए हैं जो कि केवल अनुसूचित जनजाति के लिए है। तो कुल मिला के यहाँ पर जो है ग्रुप वन की अगर हम बात करेंगे तो बीस पद यहाँ पर आए हुए हैं। आगे अगर हम बात करें राष्ट्रीयता की तो भारत का वह नागरिक हो जो भी यहाँ पर आवेदन कर पा रहा है, यानी कि ऑल इंडिया स्टूडेंट इन पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन जो आपका एग्जाम सेंटर रहेगा वो आपका एमपी ही रहेगा। कौन-कौन से एग्जाम सेंटर रहेंगे एमपी में उनको हम आगे जानेंगे। एज लिमिट की हमने बात कर ली है, मिनिमम अठारह वर्ष और मैक्सिमम जो है चालीस वर्ष, यानी कि अट्ठारह से चालीस वर्ष के बीच के सभी इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। अगर बात करेंगे हम सीधी भर्ती गुणवत्ता नियंत्रक जो ग्यारह पद हैं जिनको हमने जान लिया है, और इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करेंगे, यानी कि गुणवत्ता नियंत्रक क्वालिटी कंट्रोलर की बात करें, डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर मैनेजर की या मैनेजर की, तो न्यूनतम साठ परसेंट अंकों से एमएससी कृषि या फिर एमबीए मार्केटिंग के साथ यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एक वर्ष का कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए। यानी कि आपका अगर एमएससी एग्रीकल्चर है या फिर आपका एमबीए है मार्केटिंग में तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं, प्लस आपका एक साल का यूजीसी से मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपका कंप्यूटर का डिप्लोमा होना यहाँ पर ज़रूरी है। ये यहाँ पर इनके लिए शैक्षणिक योग्यता दी गई है। इसके अलावा तीन पद यहाँ पर संविदा के हैं जो हमने देख लिए हैं। इसके अलावा छः पद जो हैं एस एच डी ओ के हैं। अगर एस एच डी ओ की मैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करूँगा तो यहाँ पर उद्यानिकी में स्नातकोत्तर, यानी कि यहाँ पर M S C in horticulture मांगा गया है। ये यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात है जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो दो पदों की हमने यहाँ पर बात कर ली है। इसके अलावा हम आगे बात करेंगे ये दोनों पद वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी यानी कि एस एच डी ओ, इसके अलावा प्रबंधक यानी गुणवत्ता नियंत्रक यानी मैनेजर, इनका जो है आपका सिंगल पेपर होगा, यानी कि परीक्षा में केवल एक ही प्रश्न पत्र होगा, दोनों पदों के लिए सिंगल है यहाँ पर एग्जाम होगा, एक ही कॉमन एग्जाम होगा जिसमें 200 प्रश्न रहेंगे, 200 अंक के रहेंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का यहाँ पर रहेगा और जिसको दो सेक्शन में बांटा गया है, सौ, सौ नंबर का आपका सी सेट है और 100 नंबर का आपका जो है प्रोफेशनल नॉलेज यानी एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ क्वेश्चन यहाँ पर आएगा। 100 क्वेश्चन में आपका सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित, तार्किक योग्यता यानी रीजनिंग, विज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान, ये सब आपके 100 क्वेश्चन रहेंगे। इनका वेटेज यहाँ पर रहेगा, यानी कि 15 से 16 नंबर एक सब्जेक्ट से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, मैक्सिमम 15। और इसके अलावा 100 क्वेश्चन जो होंगे आपके एग्रीकल्चर के रहेंगे, तो कुल मिला के यहाँ पर आपके 200 क्वेश्चन हो गए। ये यहाँ पर एग्जाम पैटर्न हो गया है। अब हम समूह दो की बात करें जिसमें आपका ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी जिसको हम RHEO के नाम से जान रहे हैं, सबसे ज़्यादा पद जो है इसी पोस्ट के लिए आए हुए हैं। इसके अलावा असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर, इसकी हम बात करेंगे तो इन दोनों पदों के लिए एक सिंगल एग्जाम होगा, उसका भी एग्जाम पैटर्न यही है, 100 क्वेश्चन आपके सी सेट के और 100 आपके संबंधित विषय यानी कि प्रोफेशनल नॉलेज के, टोटल यहाँ पर 200 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। आयु सीमा इसके लिए भी मिनिमम 18 वर्ष, मैक्सिमम जो है यहाँ पर 40 वर्ष रखी गई है। इसके अलावा ये हमने एज लिमिट को जान लिया है। आगे अगर हम आरक्षण की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो है आरक्षण है। इसके अलावा संपूर्ण जानकारी या और अधिक जानकारी के लिए आप इनकी वेबसाइट यहाँ पर विजिट कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको हमने यहाँ पर कवर किया है। बात करें अगर हम सीधी भर्ती की तो टोटल 143 पद यहाँ पर आए हुए हैं, किसके? RHEO के, ठीक है, ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी के सत्तावन पद यहाँ पर जो है अनारक्षित के हैं और EWS के यहाँ पर शून्य पद हैं। अनुसूचित जाति के सैंतालीस पद, तैंतीस पद अनुसूचित जनजाति के, अन्य पिछड़ा वर्ग के छः पद हैं, कुल एक सौ तैंतालीस यहाँ पर पद आए हुए हैं। और ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी छत्तीस पद जो हैं संविदा कर्मचारी जो कि एग्रीकल्चर में कहीं जॉब कर रहे हैं गवर्नमेंट, उनके लिए यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट रिजर्वेशन है। इसके अलावा सहायक गुणवत्ता नियंत्रक संविदा के ये नौ पद यहाँ पर आए हैं, असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर के, तो कुल मिला के यहाँ पर वन एट्टी एट पोस्ट ये हो गई हैं, ट्वेंटी पोस्ट वो हैं और सिक्स इलेवन पोस्ट और है, सिक्स पोस्ट इस मिला के इस कुल मिला के दो सौ यहाँ पर पद आए हुए हैं, दो सौ प्लस यहाँ पर पद हैं जिनको हमने जाना है। अगर मैं बात करूँ ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी के तो एक सौ तैंतालीस पद यहाँ पर हैं कुल जो एग्ज़ाम के माध्यम से भराए जाएंगे। और यहाँ पर इसके लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो कृषि या कृषि अभियांत्रिकी या फिर उद्यानिकी में स्नातक मांगा गया है, यानी कि बीएससी एग्रीकल्चर, बीएससी हॉर्टिकल्चर या फिर B.tech इन एग्रीकल्चर यहाँ पर मांगा गया है। फिर से बताऊं, RHEO के लिए बीएससी एग्रीकल्चर, बीएससी हॉर्टिकल्चर या फिर B.tech इन एग्रीकल्चर यहाँ पर मांगा गया है।
इसके अलावा ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी के लिए छत्तीस पद जो हैं वो संविदा कर्मचारियों के लिए आरक्षित हैं, ये यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा नौ पद जो है वो सहायक गुणवत्ता नियंत्रक के यहाँ पर सीधी भर्ती के लिए यहाँ पर आए हुए हैं, तो जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये टोटल डिस्ट्रीब्यूशन है सहायक गुणवत्ता नियंत्रक यानी असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर के लिए। इसके लिए अगर हम एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि न्यूनतम साठ परसेंट अंकों में बीएससी एग्रीकल्चर एवं यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों से एक वर्षीय कंप्यूटर डिप्लोमा, यानी कि केवल बीएससी एग्रीकल्चर प्लस एक साल का यहाँ पर कंप्यूटर डिप्लोमा होना अनिवार्य है। और सैलरी की बात करूंगा मैं तो अट्ठाईस हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपये प्रति महीने यहाँ पर सैलरी जो है असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर के लिए यहाँ पर मिलने वाली है। सैलरी की रेंज बात की बात करें तो पच्चीस हज़ार तीन सौ से लेकर अस्सी हज़ार पाँच सौ लेवल सिक्स की ये यहाँ पर पोस्ट है और सैलरी रहने वाली है। इसके अलावा बात करें उद्यान विस्तार अधिकारी की सैलरी की बात करेंगे तो पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ प्लस चौबीस सौ ग्रेड पे पे यहाँ पर आपका ये पद रहने वाला है। काफ़ी अच्छी पोस्ट है, काफ़ी अच्छी यहाँ पर सैलरी पैकेज मिलने वाला है। इनके एग्ज़ाम की बात करें, असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर और ग्रामीण उद्यान विस्तार का आपका सिंगल एग्ज़ाम होगा, यानी कि एक ही यहाँ पर प्रश्न पत्र रहेगा जो कि दो सौ क्वेश्चन का रहेगा। सौ क्वेश्चन सी सेट के और सौ आपके एग्रीकल्चर के यहाँ पर रहेंगे। सी सेट का हम यहाँ पर सब्जेक्ट जान चुके हैं, सेम है, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, गणित, तार्किक योग्यता, विज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान और इसके अलावा ये आपका सौ क्वेश्चन हो गया और सौ क्वेश्चन आपका संबंधित विषय पर यहाँ पर प्रोफेशनल नॉलेज यानी एग्रीकल्चर से जुड़े यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे। टोटल दो सौ अंक का यहाँ पर पेपर रहेगा। इसके अलावा इंपॉर्टेंट डेट्स को हम जान चुके हैं। सोलह तारीख से आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, यानी लिंक यहाँ पर एक्टिवेट है, एक्टिव है। और भरने की अंतिम तिथि जो है फॉर्म भरने की वो तीस तीन दो हज़ार बाईस तक, यानी तीस तीन तक आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। कुल पंद्रह दिन आपको यहाँ पर आवेदन के लिए समय मिला है। और यहाँ पर अगर आपको कुछ संशोधन करवाना है तो सोलह तीन से चार चार दो हज़ार बाईस तक यहाँ पर आप संशोधन करवा सकते हैं, आप कुछ करेक्शन करवा सकते हैं। एग्ज़ाम आपका छब्बीस और सत्ताईस चार दो हज़ार बाईस को रहेगा, दो शिफ्ट में नौ से बारह, दो से पाँच, नौ से बारह, दो से पाँच, ठीक है। ये यहाँ पर अधिकतम अंक दो सौ लिखा गया है। आवेदन शुल्क जान लिया है, एक प्रश्न पत्र का पाँच सौ, दो का एक हज़ार, ठीक है। ये आप कैटेगरी वाइज भी इनको हमने डिटेल में जान लिया है, इसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। संशोधन की ये यहाँ पर पोर्टल चार्ज है, इसको भी आप देख सकते हैं। एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि यहाँ पर है, परीक्षा शहर। सर मैं एमपी से बाहर का हूँ, क्या मैं आवेदन कर सकता हूँ? जी हाँ, आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन आपको एग्ज़ाम देने मध्य प्रदेश के इन परीक्षा केंद्रों पर ही आना होगा। परीक्षा केंद्र, परीक्षा जो एग्जामिनेशन सेंटर हैं वो कितने हैं? टोटल आठ एग्जामिनेशन सेंटर हैं अलग अलग पदों के लिए। तो पहला भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, सागर, सतना और रतलाम। इन शहरों में इन केंद्रों पे आप जो है परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। यहाँ पर आप आके एग्ज़ाम दे सकते हैं। यही यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर है। एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ऑफिशियल पीडीएफ जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, AGRI Mantra टीम हमेशा से क्वालिटी देने के लिए ही जाना जाता है, तो इसीलिए हम RHEO के लिए एक स्पेशल सीरीज़ चलाने वाले हैं जिसमें हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे हर एक सब्जेक्ट के हिसाब से यहाँ पर, जो कि आपके RHEO quality controller, assistant quality controller और district agriculture manager SHDO के लिए जितने भी यहाँ पर पद हैं सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। RHEO स्पेशल सीरीज़ आप हम इसको कह सकते हैं। यहाँ पर टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको एक सीरीज़ के माध्यम से लाए जाएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो मुझे आपके साथ शेयर करना है। अगर आपकी और कोई बात हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।